हे दोस्तों, स्वागत है आपका technical dilshad यूट्यूब चैनल में। और आज इस video में आपको बताऊंगा व्हाट्सएप ऐप में चैट हिस्ट्री को डिलीट कैसे करते हैं, how to delete all WhatsApp chat history. अपनी सभी चैट हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको ये video last तक पूरा देखना होगा। सबसे पहले तो आपको इसके लिए व्हाट्सएप ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर देख लेना है आपकी जो चैट हिस्ट्री है उसे आप वाकई डिलीट करना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ उससे आपकी सभी चैट हिस्ट्री डिलीट हो जाएंगी। और आपने जितनी भी चैट की है उन चैट के अंदर क्या क्या आपने मैसेज किया है, आपके पास जो भी फोटो आया है, वीडियो आया है या आपने भेजा है, सब कुछ इससे डिलीट होने वाला है। ये आप पहले ही डिसाइड कर लीजिए आपको अपनी ऑल चैट हिस्ट्री डिलीट करनी है या नहीं। अब मान लीजिए आपको अपनी सभी चैट हिस्ट्री को डिलीट करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर एक बार टच करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग पर टच करना है। सेटिंग पर टच करने के बाद यहाँ पर आपके सामने चैट्स नाम से एक फीचर आ गया है, आपको यहाँ पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर सबसे नीचे आपको दिखाई देगा चैट हिस्ट्री, आपको यहाँ पर एक बार टच करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो चैट हिस्ट्री है वो शो हो चुकी है। अब यहाँ पर अगर आप अपनी चैट हिस्ट्री को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, मतलब ये भी एक तरह का बैकअप ही होता है। पहले मैं आपको बता देता हूँ आपको एक्सपोर्ट कैसे करना है। आपको यहाँ पर टच करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर वो चैट चुननी है जिस चैट को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम ये चैट सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं विदाउट मीडिया या फिर इंक्लूड मीडिया। आप यहाँ पर जो इसका बैकअप ले रहे हैं, जो इसके अंदर फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, उसका भी आप बैकअप लेना चाहते हैं या फिर आप केवल चैट्स का बैकअप लेना चाहते हैं। मैं यहाँ पर इंक्लूड मीडिया पर टच कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपने जो चैट हिस्ट्री का बैकअप लिया है उसे आपको कहाँ पर शेयर करना है वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर कॉपी टू पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से ये मेरे फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर पेस्ट पर टच कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारी चैट हिस्ट्री है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से सेव हो चुकी है, क्योंकि जब आप चैट हिस्ट्री को डिलीट करते हैं तो उसका आपको बैकअप ले लेना है। वैसे तो आप गूगल ड्राइव में बैकअप ले सकते हैं, लेकिन ये जो मैंने आपको तरीका बताया है इससे आप अपने फाइल मैनेजर में अपनी किसी एक चैट का या फिर अन्य चैट का बैकअप ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपको सभी चैट हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए यहाँ पर क्लियर ऑल चैट पर टच करना है और यहाँ पर आपको टच करना है also delete media received in chats from the device gallery. हम यहाँ पर टच कर देते हैं और यहाँ पर भी हम अब टच कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर क्लियर चैट्स पर टच करना है और हमारी जो ऑल चैट हिस्ट्री है वो डिलीट हो चुकी है। उसके अंदर जो भी मैसेज वगैरह था सब डिलीट हो चुका है और जो मीडिया फाइल थी वो भी डिलीट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो चैट है, अगर हम यहाँ पर इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर ये क्लीन हो चुकी है। ये तो मैंने आपको बताया आप चैट हिस्ट्री को अंदर से क्लीन कैसे करें, लेकिन होता क्या है कई बार यहाँ पर कई सारी चैट होती हैं, आप उन सभी चैट को अगर डिलीट करना चाहते हैं तो आपको दोबारा यहाँ पर थ्री डॉट पर टच करना है, सेटिंग पर टच करना है, चैट पर जाना है और आपको यहाँ पर चैट हिस्ट्री पर टच करने के बाद दोबारा यहाँ पर वही फीचर आ जाएगा जहां से हमने चैट हिस्ट्री को क्लीन किया था। अब आपको यहाँ पर delete all chats पर टच करना है और यहाँ पर डिलीट चैट्स पर दोबारा टच कर देना है। अब इससे होगा क्या, व्हाट्सएप का जो होम पेज है वहां से भी सारी तमाम चैट हिस्ट्री डिलीट हो जाएंगी। इस तरह आप अपनी चैट हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं।